हलो फ्रेंड्स आज मैं अपने गाउं की एक रेसिपी सेयर कर रही हूं जिसको इस पेसली 10 सहरे के दिन यानि की बीजय 10 में की दिन बनाया ज़ता है और खाने बहुत अच्छी लगते हैं तो यह मैं बना रही हूं देहाती देही बड़ा यानि की गाउं में जिस तरीके से द जेरा दालना होता है थोड़ा थोड़ा पानी डाल थेद्सकु बड़ीफ एक पीस लेना है उसके बाद यहां पे भूना रखगर दिया है और यहांनिक तया प्यूंप यह अच्छी में नायका बराबर लाबर डाल एक द एक अधर बीड़ा हैं लगानिशाना है यहां पर किसमी सूखा नारियल हरी मिर्च अद्रक इनको डालके और थोड़ा से जीरा डालूंगी लगबग छोटी चमत से आधा चमत जीरा डालके इसको फेट लूंगी और इसको फिर में तलना इस्टार्ट करूंगी तो हम लोग तही बड़े को तलते हैं सरसो के तेल मे और सरसो के तेल में तला हुआ दही बड़ा बहुत खाने में टेस्टी लगता है तो हमरे गाउं में भी सरसो के तेल में ही तला जाता है बाकी बहुत लोग रिफाइन वगरा में तलते हैं तो सरसो के तेल में दही बड़ा तल के कभी आप लोग भी ट्राय करेगा बहुत ब इसमें मैं थोड़ा सा डलूंगी नमक, उसके बाद थोड़ा सा डलूंगी हींग, व Daily. इसे गाव में हींग वगार ऐसंव ऊतना लोग ने हींग डलते हैं बस नमक वाला पानी डलके हैं और इसमें बड़ोंगो डाल देते हैं फूलने के लिए तो इसको मैंने रखलिया हैं तो यहां तो है सीटी में तो सारे लोग जाते हैं बाहर रावन देखने के लिए उसके बाद रेश्टरेंट वगएरा मैं खाना खाके आते हैं पर गाव में ऐसा कुछ होता नहीं तो गर में ही यह सारी चीज़े बनती हैं बड़े लोग खुश रहते हैं सब मतलब यही सब हो में डालेत तेल में और मैं गोलगोली यहां पर बना रही हूं चाहिए तो रिंग सेयगा सकते हैं मेरे गावमी सित्र के सामाइtern Chuoli बनता है तो मैं वही बना अंदर से कच्छे रहे जाएंगे तो इसको मीडियम पर ही तलना चाहिए ताकि जो है अंदर से यह अच्छे सपक जाए तो देखिए यहां पर मैंने इनको गोल्डन कर लिया एकडम अच्छे से जैसा कलर मुझी चाहिए हो गया है तो अम में इनको निकाल के और इनको पानी म पानी में और यह बड़े में आपको काट के भी दिखाऊंगी अंदर से एकडम स्पंजी जैसे होता है स्पंज टाइब को हो जाता है यह अंदर से एकडम गाट विल्कुल नहीं रहता है बहुत अच्छा ऐसा नहीं है कि गोल-गोल है तो बीच में इसके अंदर गाठ रहे को इसी तर इसमें सारिय दही बडो को तल लूंगे दैई बड़े filming सकते विसल्फ बड़े हैं तो इनको मैं तल लूंगी ंच्छ से पानी से और बहुत ही फ्लफी एकदम नरम नरम बड़े बने अभी में हम दही फेटेंगे तो दही मैंने यहां पर कमी लिया है क्योंकि मैं बस आप सभी के सांथ रेशिपी सेयर कर रही थी तो इसलिए मैंने थोड़ा सा लिया बाकी का मैं कल बनाऊंगी तो अभी सिर्फ 6-7 पीस में डालूंगी तो दही को मैंने क्या किया है कि पानी डाल के इसको अच्छे से मत लिया है और अगर आपके दही में थोड़ा सा भी मलाई जो भी है मंखन मलाई आप उसको निकाल दें क्योंकि इससे बड़े कर टेस्ट ना दही बड़े कर टेस्ट बिकार हो जाता है मख़न मलाई निकाल गई याब दाही बड़ा बनाए तो यहां पे देखें दाही को फेट लेने के बाद में इसे में डाल रही हूं नमक और नमक डालेने के बाद में बूला हुआ जीरा और लाल मिर्च जो पाऊडर में ने बनाया था उसको में डालूंगी तो हमारे गाउं हम यही तरीका है बनाने का अब हम इसमें तड़का लगाएंगे जीरे neighborhood में बड़े तड़का के लिए नेकल पर बड़े बड़े इसमें बड़े भी टड़ी ढाल में बड़े में नेकल करेका दोड़ा लगा है अडमこう जीराнитक लिए लेका झार को इसमें और थोड़ा पड़ता है तो बस अब इसको आधा गंटे के लिए छोड़ दीजिए उसके बाद आप खाईए बहुत अच्छा लगेगा खाने में यह इसी तरीके से बना और इसमें आपको उपर से हरी चट्नी पिली चट्नी लाल चट्नी यह सब कुछ भी लेने के ज बनता है ना उसे लाग गुना अच्छा है यह बड़ा आपको लगेगा कभी ट्राइब करिएगा और कैसा लगा बताएगे जरूर और हमारे तरफ तो बस इसी तरीके से बनता है मैं भी कभी कभार मूड में आती हूं तो गाओं वाला ही रेसिपी बनाती हूं इसी तरीके स समरादी मुझे यही पसंद आता है बागी बाहर वालों को खिलाना होता है तो बस बाहर के तरफ तरीके अपनाने पड़ते हैं बागी तो गाओं वाली रेसिपी बेस्ट इन बेस्ट होती है तो चलिए आप लोग भी ट्राइब करिएगा और वीडियो पसंद है तो वीडि